दोस्तों, आपने कई सारे यूट्यूबर्स को देखा होगा जो whiteboard animation video बनाते हैं और इनके वीडियोस पर अच्छे व्यूज भी आते हैं। तो दोस्तों, यदि आप भी इस तरीके से whiteboard animation video बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने स्मार्टफोन से whiteboard animation video बना सकते हैं और उसे अच्छी क्वालिटी में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Whiteboard animation video बनाने के लिए आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। एक नया वीडियो बनाने के लिए आपको यहाँ प्लस आइकन पर क्लिक करना है और एक टाइटल नेम टाइप करना है। यहाँ पर आप कोई भी टाइटल नेम टाइप कर सकते हैं। देन आपको नीचे यहाँ साइज सिलेक्ट करना है। आप जिस भी प्लेटफॉर्म के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करेंगे। मैं यूट्यूब के लिए बनाना चाहता हूँ तो मैं यूट्यूब सिलेक्ट करूँगा। देन क्रिएट मूवी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, sticker, text, background, hand and music. तो सबसे पहले हम वीडियो का बैकग्राउंड सेलेक्ट करेंगे।
वीडियो बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन शो होंगे, select colour and select image. यदि आपके पास कोई बैकग्राउंड इमेज पहले से है तो आप इस पर क्लिक करके एक बैकग्राउंड इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपके पास कोई बैकग्राउंड इमेज नहीं है तो आप यहाँ सिलेक्ट कलर पर क्लिक करके कोई भी एक कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर वीडियो का बैकग्राउंड वाइट रहने देता हूँ। उसके बाद टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जो भी टेक्स्ट वीडियो में ऐड करना चाहते हैं उसे टाइप करेंगे। मैं यहाँ पर हेलो दोस्तों टाइप कर देता हूँ। उसके बाद इंसर्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको टेक्स्ट कस्टमाइज करने के ऑप्शन शो होंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ कई सारे फ़ॉन्ट स्टाइल देखने को मिलेंगे। इनमें से आप जो भी फ़ॉन्ट स्टाइल सेट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करके आप टेक्स्ट का कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ग्रीन सेलेक्ट कर लेता हूँ।
यहाँ से आप टेक्स्ट का साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पर 150 रख देता हूँ। इस पर क्लिक करने पर टेक्स्ट लेफ्ट साइड में आ जाता है। यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट सेंटर में आ जाता है और यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये राइट में चले जाता है। यहीं पर आपको तीन ऑप्शन और दिखाई दे रहे होंगे, delay, duration and pause. Delay पर क्लिक करके आप डिले टाइम सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं 2 सेकेंड सेट करता हूं तो जब मैं वीडियो को प्ले करूंगा तो टेक्स्ट 2 सेकेंड बाद लिखना स्टार्ट होगा। इसी तरीके से आप ड्यूरेशन टाइम भी सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं 3 सेकेंड ड्यूरेशन टाइम सेट करता हूं तो जब मैं वीडियो प्ले करूंगा तो टेक्स्ट लिखने में केवल 3 सेकेंड लगेगा। पाउज पर भी क्लिक करके आप कोई टाइम सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं 2 सेकेंड टाइप करता हूं तो जब मैं वीडियो प्ले करूंगा तो टेक्स्ट लिखने के बाद 2 सेकेंड तक शो होगा, उसके बाद स्लाइड हो जाएगा।
टेक्स्ट पर क्लिक करके आप टेक्स्ट को जहां चाहें वहां मूव कर सकते हैं। मैं इसे थोड़ा ऊपर रख देता हूं। उसके बाद सही पर क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट सही पोजीशन पे आ गया है। मैं टेक्स्ट पर क्लिक करके वापस से एक टेक्स्ट ऐड करता हूं। यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ welcome to Amrish tech, then insert पर क्लिक कर देता हूँ। सेम तरीके से हम इस टेक्स्ट को भी कस्टमाइज करेंगे। सबसे पहले फॉन्ट स्टाइल सिलेक्ट करेंगे, देन कलर सिलेक्ट करेंगे और इसका साइज सिलेक्ट करेंगे। नीचे आपको एक और साइज का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप इधर उधर स्वाइप करेंगे तो टेक्स्ट सेकेंड लाइन में आ जाता है। तो मैं टेक्स्ट को एक लाइन में रहने देता हूँ। इस पर क्लिक करके आप टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं और इस पर क्लिक करके टेक्स्ट को डिलीट कर सकते हैं। ये ऑप्शन टेक्स्ट एनिमेशन का है, इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डिफ़ॉल्ट एनिमेशन सेट है। जैसे कि यदि मैं वीडियो प्ले करता हूँ तो टेक्स्ट हैंड से लिखा जाता है। यदि आप टेक्स्ट एनिमेशन चेंज करते हैं तो ये हैंड से नहीं लिखेगा। मैं ये वाला टेक्स्ट एनिमेशन सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो अब मैं वीडियो प्ले करूँगा तो टेक्स्ट राइट साइड से स्लाइड होके आएगा। ये दो ऑप्शन टेक्स्ट को फ्रंट एंड बैक करने के हैं। जैसे कि इस पर क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट फ्रंट में आ जाएगा और इस पर क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट बैक में चले जाएगा। तो मैं इस टेक्स्ट को भी सही पोजीशन पर रख देता हूं। उसके बाद सही पर क्लिक करूंगा। नेक्स्ट ऑप्शन स्टिकर का है। यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ कई सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जैसे कि ऐड इमेज पर क्लिक करके आप अपने गैलरी से जो भी इमेज चाहे यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। सेम टेक्स्ट की जैसे आप इसे भी कस्टमाइज कर सकते हैं, केवल एक ऑप्शन एक्स्ट्रा दिया हुआ है। इस पर क्लिक करके आप इमेज को फ्लिप कर सकते हैं। उसके बाद सही पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको हैंड का भी ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप कोई भी हैंड सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन म्यूजिक का है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन शो होगा। वॉइस ओवर पर क्लिक करके आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं। यदि आपके पास कोई वॉइस पहले से है तो आप म्यूजिक ट्रैक पर क्लिक करके उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी कोई वॉइस ऐड नहीं कर रहा हूँ, तो मैं सही पर क्लिक करूँगा। नीचे आपको प्लस का आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप एक नया पेज ज्वाइन कर सकते हैं। तो मैं एक पेज ज्वाइन कर लिया हूं। अब मैं टेक्स्ट पर क्लिक करके एक नया टेक्स्ट ऐड करूंगा। सेम तरीके से इसे भी कस्टमाइज कर लेंगे। उसके बाद स्टिकर पर क्लिक करेंगे तो आपने देखा हमने ऐड इमेज पर क्लिक करके इमेज सेलेक्ट किया था। ऊपर ही आपको क्लिप आर्ट का भी ऑप्शन शो होगा, यहाँ से आप कोई भी क्लिप आर्ट अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो मैं ये क्लिप आर्ट ऐड कर लेता हूँ। यहाँ से हम एक कलर सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद delay duration and pause select करेंगे और सही कर देंगे। उसके बाद मैं टेक्स्ट पर क्लिक करके एक और टेक्स्ट ऐड कर लेता हूँ और इसे कस्टमाइज़ कर लेता हूँ। कस्टमाइज़ करने के बाद मैं इसे यहाँ पर सेट कर देता हूँ। उसके बाद स्टिकर पर क्लिक करूंगा और एक नया क्लिप आर्ट ऐड करूंगा। तो मैं ये वाला क्लिप आर्ट ऐड कर लेता हूं और इसे कस्टमाइज कर लेता हूं। उसके बाद सही पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं एक बार आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूं। तो आप देख सकते हैं वीडियो कुछ इस प्रकार से प्ले होगा।
तो दोस्तों मैंने एक छोटा वीडियो बना लिया है, लेकिन अभी इस वीडियो में वाटर मार्क दिखाई दे रहा है। यदि आप इसे हटाना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके एक ऐड वॉच करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा। अब यदि आप इस वीडियो को सेव करना चाहते हैं अपने गैलरी में तो आप यहाँ शेयर बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर कोई नेम टाइप करेंगे और मेक मूवी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर रेंडरिंग मूवी लिखा आ रहा है तो इसे पूरा हो जाने देंगे। पूरा होने के बाद बैक जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सभी वीडियो शो होंगे जो आपने एडिट किए हैं। यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके आप सेव टू गैलरी पर क्लिक करके उसे अपने गैलरी में सेव कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यह वीडियो मेरे गैलरी में सेव हो चुका है। मैं इसे एक बार और प्ले करके दिखा देता हूं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने स्मार्टफोन से whiteboard animation video बना सकते हैं और उसे अच्छी क्वालिटी में डाउनलोड कर सकते हैं।